नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, राजस्थान के जैसलमेर जिले के पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में भारतीय सेना और डीआरडीओ ने akash missile के एडवांस वर्जन का सफल परीक्षण किया है। और इस मौके पर सेना के अधिकारी और डीआरडीओ के सीनियर साइंटिस्ट भी मौजूद थे और इस मिसाइल को भारतीय सेना ने अपनी हवाई रक्षा के लिए तैयार कराया है। और ऐसा माना जा रहा है कि यह आकाश के नए वर्जन akash prime का टेस्ट हो सकता है। वहीं पिछले साल सितंबर के महीने में भी इस मिसाइल की ओडिशा के चांदीपुर स्थित इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज से सफल परीक्षण किया गया था। तब इसने मानव रहित हवाई टारगेट को ट्रैक करके उसे हवा में ही ध्वस्त कर दिया था। और पोखरण में टारगेट किस तरह का था इसका खुलासा अभी तक नहीं किया गया है, लेकिन यह बात पुख्ता की गई है कि टारगेट पूरी तरह से नष्ट हो चुका है। और आइए समझते हैं कि akash prime यानी कि आकाश का नया वर्जन किस तरह से दुश्मन का काल बनेगा। akash prime missile में स्वदेशी आर एफ सीकर लगा है, जो दुश्मन के टारगेट को पहचानने की सटीकता को बढ़ाता है। और इसके अलावा इसमें अत्यधिक ऊंचाई पर जाने के बाद तापमान नियंत्रण के यंत्र को भी अपग्रेड किया गया है। वहीं ग्राउंड सिस्टम को भी अपग्रेड किया गया है। इसके अलावा रडार और टेलीमेट्री स्टेशन, मिसाइल ट्रेजेक्ट्री और फ्लाइट पैरामीटर्स को भी सुधारा गया है। लेकिन इससे ज्यादा जानकारी अभी तक सेना, सरकार या डीआरडीओ की तरफ से नहीं दी गई है। वहीं पिछले साल जुलाई में akash ng यानी आकाश न्यू जनरेशन मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया था और akash ng जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। इसे भारतीय वायुसेना के लिए बनाया गया है। और akash ng यानी कि आकाश न्यू जनरेशन में dual pulse solid rocket motor है, जो इसकी गति को बढ़ाता है। इसकी रेंज 40 से 80 किलोमीटर है। साथ ही इसमें active electronically scanned array multi function radar यानी कि एमएफआर लगा हुआ है और एक साथ कई दुश्मन मिसाइलों या विमानों को यह रडार ट्रैक कर सकता है। वहीं akash ng missile को मोबाइल प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है और akash ng का कुल वजन 270 किलोग्राम है। वहीं इसकी लंबाई 19 फीट और चौड़ाई 1.16 फीट है। ये अपने साथ 60 किलोग्राम का वजन या हथियार ले जा सकता है। वहीं फिलहाल भारत में इसके तीन वेरिएंट मौजूद हैं, जिसमें पहला है आकाश एमके और इसकी रेंज है 30 किलोमीटर। वहीं दूसरा है आकाश एमके टू, इसकी रेंज है 40 किलोमीटर और तीसरा है akash ng, इसकी रेंज 80 किलोमीटर तक है। और akash ng missile 20 kilometre की ऊंचाई तक जाकर दुश्मन के विमान या मिसाइल को नष्ट कर सकती है। और सबसे ज्यादा खतरनाक तो इस मिसाइल की गति है। ये दुश्मन को बचने की तैयारी का मौका नहीं देती और इसकी गति 2.5 मैक यानी कि तीन हजार सत्तासी किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि एक सेकंड में करीब एक किलोमीटर की दूरी यह मिसाइल तय करती है। akash ng missile के पुराने संस्करण साल 2009 से भारतीय सेनाओं को अपनी सेवा दे रहे हैं और akash ng missile को टी सेवेंटी टू या बी एम पी चेचिस या टाटा मोटर्स के हैवी मोबिलिटी ट्रक्स पर बनाए गए मोबाइल लॉन्च सिस्टम से दागा जा सकता है। और इस मिसाइल के मोबाइल लॉन्च सिस्टम के लिए गाड़ियां टाटा मोटर्स और बीईएमएल टाट्रा कंपनियां बनाती हैं। वहीं आकाश एनजी मिसाइल के पुराने संस्करण को पिछले साल चीन के साथ हुए सीमा विवाद के दौरान लद्दाख स्थित लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी कि एलएसी पर भी तैनात किया गया था। और इसके अलावा भारतीय वायुसेना ने आकाश मिसाइलों को ग्वालियर, जलपाईगुड़ी, तेजपुर, जोरहाट और पुणे बेस पर भी तैनात कर रखा है। वहीं कुछ समय पहले ऐसी खबरें भी आई थी कि Philippines, Belarus, Malaysia, Thailand, UAE और वियतनाम जैसे देश आकाश मिसाइलों को भारत से खरीदना चाहते हैं। और 30 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कैबिनेट की बैठक में इन मिसाइलों के निर्यात करने का फैसला लिया था, यानी अब इस मिसाइल को दुनिया के बाकी देश भी खरीद सकते हैं। अब आप लोगों का क्या कहना है इस akash missile के टेस्ट पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।